आई दोस्तो इस प्राइंगल को देखते हैं Is it possible to have a triangle with the following side इस प्राइंगल में कहना चाता है कि जो mentioned side दी हुई है part 1 से लेके 3 में क्या उसके हिसाब से triangle बन सकते हैं understanding के लिए one by one हर part को solve करते हैं first part पे चलते हैं दोस्तो यहाँ पर understanding यह है हमारे पास हमें side दी हुई है किसी भी triangle की एक side है 2 cm, 3 cm, दूसरी side है तीसरी side है 5 cm, यह 3 हमने side दी हुई है तो जो basic understanding है, जो basic condition है किसी भी triangle के होने की वो क्या है कि अगर मिरे पास side दी हुई है triangle की तो उसमें कुछ understanding ऐसे है कि sum of two sides of a triangle ट्राइंगल की दूस्तों 2 side है उसका जो sum है वो greater than होना चाहिए किसी third side से अगर वो third side से greater than है तो हम कह सकते हैं कि triangle is possible उस case में triangle possible हो सकता है तीन sides हमें यहां दी हुई है इन तीनों को देखते हैं और इन तीन side से अब देखिए यह जो property है यह लगा के देखते हैं कैसे पहले दो side 2 plus 3 का sum लेते हैं और चेक करते हैं क्या यह 5 से बड़ा है देख लेते हैं दोस्तों टू प्लस 5 क्या होता है यह होता है 5 is greater than 5 क्या ऐसा है आधा नहीं है ठीक है दूसरी probability देख लेते हैं क्या होती है अगर हम इन दो side का sum देखें क्या यह से बड़ा है मतलब के 7 is greater than 3 yes यह से बड़ा है ठीक है अगर हम तीसरी probability देखें 3 plus 5 क्या ये 2 से बड़ा है देख लेते हैं 8 is greater than 2 हाँ ये 2 से बड़ा है पट यहाँ पर condition property ये कहती है कि अगर हमें एक भी ऐसा case मिल जाए कि जहाँ पर वो triangle नहीं बन सकता तो हम ये मानेंगे conclude करेंगे कि triangle is not possible triangle यहाँ possible नहीं है क्यों क्योंकि ये वली condition यहाँ लागू नहीं होती है एक case में लागू नहीं होती है बाकी 2 case में लागू होती है तो जहाँ लागू होती है वहाँ की कोई दिक्कत नहीं बट अगर एक case में लागू नहीं होती है तो triangle possible अगर triangle को possible बनाना है तो तीनों case में इसको लागू होना पड़ेगा तो यह जो first part है यह सका solution है कि triangle is not possible second part में चलते हैं second part में जो 3 sides हमारे पास है वो क्या है 3 cm, 6 cm और 7 cm तीन sides नहीं है तीनों में possibility देखते हैं क्या है 3 plus 6 greater than 7 क्या ऐसा है देख लेते हैं 9 is greater than 7 येस ऐसा है ये ठीक है मतलब ये statement और property ठीक तरीके से काम कर रही है दूसरी probability देखते हैं 3 plus 7 कर देते हैं क्या ये बड़ा है 6 से देख लेते हैं 10 is greater than 6 हाँ ये 6 से बड़ा है तीसरी क्या possibility होती है 6 plus आप 7 लेजी क्या ये 3 से बड़ा है ये 13 आएगा greater than 3 ये 3 से बड़ा है अगर ये तीनों के प्रॉपर्टी तीनों के तीनों के तीनों के तीनों के लागू होती है क्या कहता है हमारे पास तीन साइट्स है 6 सेंटीमीटर 3 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर ठीक है possibility क्या क्या हो सकती है 6 plus 3 is greater than 2 क्या ऐसा है देख लेते है 9 is greater than 2 हाँ 9 2 से बड़ा है मान लिया हमने इसका मतब प्रॉपर्टी यहां पर काम कर रही है दूसरी क्या possibility हो सकती है 3 plus 2 यह वाला ले लेते हैं क्या ही 6 से बड़ा है 3rd साइट से 5 है यह 6 से बड़ा नहीं है तो यहां पर हम कहते हैं यह possibility यहां पर लागू नहीं होती है प्रॉपर्टी यहां पर काम नहीं कर रही है 3rd case में भी देख लेते हैं चेक करने की जूरत हमें वैसे है नहीं क्योंकि second case ही fail हो चुका है तो हम conclude यहीं कर सकते हैं पर फिर भी understanding के लिए देख लेते हैं 8 is greater than 3 हाँ यह यहां पर possible है तो यह वाली जो second case है इसमें यह देखे property काम नहीं कर रही है तो हम कह सकते हैं क्या conclusion निकालेंगे solution इसका बराएंगे triangle is not possible यहां पर triangle दोस्तो possible नहीं है तो इस तरह से हम तीनों पार्ट यहां पर चेक कर सकते हैं side of triangles देख सकते हैं condition हमने आपको बता दी property हमने आपको बता दी यह basic property यहां पर चलती है sum of two side of a triangle is greater than the third side अगर ऐसा है तो ही triangle possible हो सकता है इस तरह के दोस्तों हम इस problem को solve कर सकते हैं